हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। जैसे कि आप पहले वाले वीडियो में जान चुके होंगे कि हमने किस तरीके से हमने अब तक इतने सारे फॉर्मूले कर चुके हैं, ठीक है। तो ये सारे हमारे फॉर्मूले हो चुके हैं। आज की वीडियो में इन तीनों फॉर्मूले कवर करने वाले हैं। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने एक डॉक्यूमेंट तैयार कर रखा है अपना, ठीक है। ठीक है, तो ये क्या चीज़ है क्या नहीं है मैं भी आपको बता देता हूँ। पहले मैं इसको थोड़ा ब्लैक कर लेता हूँ, ठीक है। तो पहला क्या है, पहला हमारा नंबर है, तो हम नंबर लगा लेते हैं, ठीक है। तो हमने अभी नंबर लगा दिया। अब इसके बाद हम लिख लेते हैं इंटरेस्ट रेट, ठीक है। इंटरेस्ट रेट मैं आपकी थोड़े ये सारा क्लियर करने के बाद मैं आपको बता दूँ ये फार्मूला क्यों यूज़ हो रहा है, ठीक है। हमारे इंटरेस्ट रेट जैसे कि मान लीजिए पाँच, सॉरी चार, फिर पाँच, फिर छः, फिर सात, सॉरी फिर आठ और फिर नौ, ठीक है। ये हमारे हर साल के इंटरेस्ट रेट हैं, ठीक है, ठीक है। इसके बाद लगा लेते हैं पीरियड। तो पीरियड हम लगा लें कुछ भी, तो पीरियड हम कुछ भी लगा लेते हैं, मान लीजिए, ठीक है, मान लीजिए बारह, ठीक है। तो हर हर साल में कितना, ठीक है, आपको साल में पता ही महीने कितने होते हैं, बारह, इसलिए पीरियड भी कितने लगाए हमने, बारह, ठीक है। अब इसके बाद हम लगा लेते हैं अपना फंक्शन। तो हमारा फंक्शन इफेक्ट का है, ठीक है। तो नॉर्मल रेट, तो नॉर्मल रेट हमारा ये है। इसके बाद हमारा होता है ये, ठीक है। फिर दबाते हम एंटर। तो ये हमारी कुछ वैल्यू लेकर के आई है। तो ये वैल्यू क्या होती है क्या नहीं होती है, मैं आपको ये सारी वैल्यू पहले लिखा के दिखाता हूँ। तो ये हमारी कुछ वैल्यू आ गई है। तो ये वैल्यू क्या होती है, जैसे कि मान लीजिए अगर आप बैंक में गए हैं, ठीक है, मान लीजिए आप क्या गए हैं, बैंक में गए हैं, तो आपको पता होगा कि बैंक आपको इंटरेस्ट देती है हर चीज़ पर, ठीक है। क्या देती है, इंटरेस्ट देती है कि अगर अगर आप हमारे बैंक में पैसे जमा कराएं तो आपके पैसे इंटरेस्ट के, ठीक है, अकॉर्डिंग आपके बढ़ते रहेंगे। तो यही वो चीज़ है, ठीक है। अगर आप साल में किसी बैंक में पैसे इन्वेस्ट करें तो आप इतने, फिर इतने, फिर इतने, फिर इतने, हर साल ये पैसे बढ़ते रहेंगे, ठीक है। तो ये सारा इंटरेस्ट का खेल है। मैं इफेक्ट का यूज़ इसलिए किया जाए ताकि हम इंटरेस्ट पता कर सकें, ठीक है, कि अगर चार इंटरेस्ट है तो हमें कितने पैसे मिलेंगे, ठीक है।
इसके बाद कुछ मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, जैसे कि अगर ये ये फार्मूला अगर आप कॉपी में लिखना चाहें, ठीक है, अगर आप कॉपी में लिखना चाहें तो हम कॉपी के मुताबिक किस तरीके से हम इसको लिखेंगे या कि किस तरीके से हम कॉपी में अगर हम लिख रहे हैं तो इफेक्ट का फॉर्मूला किस तरीके से लिखा जाएगा, ठीक है। तो मैंने आपको ये यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आपको दे रखा है, ठीक है, ये इफेक्ट का फॉर्मूला कॉपी के, ठीक है, कॉपी में लिखाने के लिए हम इस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये आप जब आप कोई भी अकाउंटिंग सीखते हैं, ठीक है, अगर आप सीए का वर्क कर रहे हैं तो आपको ये फॉर्मूले का ही पता होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लगा लेते हैं ब्रैकेट, ब्रैकेट के बाद क्या आ गया वन, फिर क्या आ गया प्लस, ठीक है। इसके बाद क्या आ गया हमारा नॉर्मल रेट भाग, ठीक है, इससे। इसके बाद आप देख सकते हैं कि इसमें क्या दी गई है, पावर दे दी गई है, ऊपर क्या दी गई है पावर, पावर, ठीक है। तो आप पावर आप इस तरीके से लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। तो मैंने क्या लिख दिया, सबसे आगे क्या लिख दिया, पावर, ठीक है। तो मैंने पावर लिख दी। अब मैं क्या करूँ, यहाँ पे लगा दूँगा कॉमा और यहाँ पर दोबारा इस चीज़ को लिख रख दूँगा, ठीक है, और क्लिक कर दूँगा ब्रैकेट क्लोज। इसके बाद माइनस कितना, माइनस वन और एंटर दबा दूँगा। तो देखिए हमारा वो चीज़ थी वो वापस वही चीज़ आ गई, ठीक है। तो आप समझ गए किस तरीके से हमने इस चीज़ का यूज़ किया, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं अगले फार्मूले के बारे में। तो अगले फार्मूले हमें इस तरीके का डायग्राम बनाना होगा, ठीक है, या अपना डॉक्यूमेंट बनाना होगा। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं monthly A M T, A M T मतलब अमाउंट। तो आप कितना अमाउंट पे कर रहे हैं, तो मान लीजिए हज़ार रुपये आप, ठीक है, बैंक में इन्वेस्ट कर रहे हैं। इसके बाद इंटरेस्ट रेट को कितना दे रहा है, जैसे कि चार परसेंट वो इंटरेस्ट रेट दे रहा है, ठीक है। तो एन पी आर मतलब कि आप कौन से महीने की अपनी, ठीक है, अगर वो चार परसेंट दे रहा है तो आप चार महीने पाँच महीने का आप अपना बैलेंस चेक करना चाहते हैं। तो जैसे कि आप, मैंने लिख दिया पाँच, ठीक है, मतलब कि फाइव मंथ का आप अपना बैलेंस देखना चाहते हैं, ठीक है। फ्यूचर मतलब कि फ्यूचर का फॉर्मूला एफ बी मतलब future value मतलब कि एफ बी, ठीक है। इसके बाद हम लगा लेते हैं रेट। तो रेट हम, हम क्या महीने का देखना चाहें तो हम बारह से इसको भाग करेंगे, ठीक है। इसके बाद क्या पूछा एन पी, तो हम कौन से महीने का देख रहे हैं, सॉरी इसमें कॉमा लगाएंगे हम पहले, ठीक है। फिर इसके बाद देखेंगे हम ये, फिर कॉमा और फिर क्या वैल्यू, फिर इसके बाद एक और कॉमा, फिर इसके बाद एक और कॉमा, ठीक है। फिर टाइप, तो टाइप आप थ्री लिख सकते हैं और एंटर दबा देंगे। तो आप पाँचवें महीने में आपका बैलेंस हो जाएगा पाँच हज़ार पाँच पचास रुपये, सॉरी पाँच हज़ार पचास रुपये। तो आपके, ठीक है, आप हर महीने पाँच सौ ठीक है, पाँच हज़ार रुपये आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपके पचास रुपये, ठीक है, मंथली के हिसाब से आप जुड़ चुके हैं, ठीक है। तो आपके पचास रुपये आपके बैंक वालों ने आपके अकाउंट में डाल दिए, ठीक है। इसके बाद हम, ठीक है, अगला फॉर्मूला देख लेते हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं अपने तीसरे फॉर्मूले के बारे में, ठीक है। तो आप यहाँ पे A M T A M T मतलब अमाउंट लिखना, तो अमाउंट मैं हज़ार रुपये फिर दोबारा लिख देता हूँ, ठीक है। फिर दोबारा क्या लिख दिया मैंने, हज़ार रुपये लिख दिया। इसके बाद हम लिख लेते हैं रेट। तो रेट आपको कोई भी बैंक है जो क्या कितने दे रही है, नौ परसेंट पे आपको रेट दे रही है, ठीक है। तो रेट हमारा सेम रहेगा, ठीक है। पहला, दूसरा, तीसरा, सॉरी तीसरे के बाद चौ, एक मिनट, एक गलती कर दिया, तीसरा, फिर चौथा, फिर पाँचवा, ठीक है। इसके बाद दूसरे फॉर्म में तो हम अपने हिसाब से लिख रहे थे, जैसे पाँचवा, तीसरा, पर यहाँ से हम अगर आप साल का देखना चाहते तो साल का भी देख सकते हैं। अब साल का कैसे देखें मैं आप ये आपको बता देता हूँ। जैसे कि फिर दोबारा फिर दोबारा फॉर्म लगा देता हूँ कि वहाँ से हमने महीने का देखा था, अब यहाँ से हम साल का देख लेंगे। लगा दे प्रिंसिपल, तो प्रिंसिपल हमारा, ठीक है, यही है, और ये हमारा, ठीक है। फिर इसको हम एंटर दबा देंगे, ठीक है। तो पहले साल तो हमारा ये लिख रहेगा, ठीक है, याद रखा, पहले से हमारा क्या लिख रहेगा, ये लिख रहेगा। अब हम निकालते हैं अपने दूसरे साल का, ठीक है। तो दूसरे साल भी उसने कुछ नहीं रखा, उसका हज़ार रुपये का हज़ार रुपये ही है, ठीक है। फिर हम अपना अगला फॉर्म फिर दोबारा लगा लेते हैं, ठीक है। और याद रखना प्रिंसिपल हमेशा चेंज रहेगा। पहली साल हमारा प्रिंसिपल ये था, अब दूसरी साल हमारा प्रिंसिपल ये हो जाएगा, ठीक है। कॉमा, फिर दोबारा रेट और एंटर, ठीक है। समझ में आ रहा है। अगर अब हम तीसरा लगाना चाहते हैं एफ बी, ठीक है, प्रिंसिपल हमारा ये हो जाएगा और कॉमा रेट हमारा ये हो जाएगा, फिर ठीक है, फिर कॉमा एफ बी। तो इसी तरीके से हम, ठीक है, सॉरी, इसी तरीके से आप भी, तो आप इन तीनों फॉर्मूले का यूज़ करके अपने पैसों को चेक कर सकते हैं, ठीक है।